हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल iGnited Mentor में। uppcs एग्ज़ाम की डेट काफ़ी करीब आ चुकी है, समय बहुत कम है आपके पास। मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में बहुत सारे लोगों ने ये प्रश्न भी पूछा कि सर तैयारी कैसे की जाए कि सिलेक्शन हमारा पक्का हो। तो इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए मैं आज आपके लिए ये वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें one month clear strategy for UPPCS prelims. इसमें मैं आपको बताऊंगा क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, क्योंकि बहुत सारे लोगों के मन में शंका है कि क्या वो प्रिपेयर है नहीं है। तो एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि प्लीज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज़ करने की कोशिश करें। ये वीडियो उनके लिए है जिन्होंने सिलेबस का 70-80% अभी तक फिनिश कर दिया है, जिन्होंने कोर सेक्टर्स को जैसे ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, इन सबको 70-80% तक कवर कर लिया है, या जिन्होंने पूरा सिलेबस ही कवर कर लिया है। ये वीडियो उनके लिए है। साथ में मैं ये सजेस्ट करूंगा अगर कोई बिगनर है तो उसके लिए भी मैं कुछ चीज़ें बताऊंगा, तो वो ये वीडियो फॉलो कर सकता है। बट हाँ, बिगनर्स के लिए ये वीडियो नहीं है। मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जो भी बिगनर्स हैं उनके लिए, और मैं उसमें बताऊंगा कि उन्हें क्या करना चाहिए आने वाले 2018 एग्ज़ाम्स के लिए, जो भी uppcs के एग्ज़ाम्स हैं उनमें वो उनकी स्ट्रैटेजी क्या होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम हिस्ट्री की, यानी इतिहास विषय की। जिन्होंने स्पेक्ट्रम की बुक पढ़ी है, स्पेक्ट्रम का इतिहास पढ़ा है, चाहे वो मॉडर्न इंडिया हो, चाहे वो मेडिवल हो, चाहे वो एंशिएंट हो, यानी आधुनिक हो, प्राचीन हो, मध्यकालीन भारत हो, बहुत ही अच्छी बात है, मच बेटर। लेकिन मैं अगर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि पीसीएस एग्ज़ाम के लिए एस के पांडे की बुक बहुत ही अच्छी बुक है, जिसे आप पढ़ सकते हैं और इससे बहुत अच्छी तैयारी हो जाती है। बहुत सारे पीसीएस के प्रश्न डायरेक्टली यहाँ से होते हैं। फिर हम बात करते हैं कि घटना चक्र के लास्ट ईयर्स के पेपर्स कलेक्शंस ज़रूर पढ़ें, बहुत काम आता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जो डायरेक्टली रिपीट किए जाते हैं। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पर स्नैप लगा रखा है। देखिए मॉडर्न इंडिया, ये हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। आधुनिक भारत, ये मुझे नहीं पता कि इंग्लिश में अवेलेबल है कि नहीं है, एस के पांडे की आप देख सकते हैं स्नैप। और ये भारतीय इतिहास पूर्वावलोकन 15-16 साल के पेपर घटना चक्र के द्वारा प्रकाशित किए गए हैं। तो आप ज़रूर देखें प्लीज़, क्योंकि इन सब चीज़ों से रिपीटेड क्वेश्चंस आते हैं बहुत सारे। उसके साथ साथ नीचे जो डिस्क्रिप्शन में या जो भी प्रश्न के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन दी रहती है उसे आपको बहुत सहायता मिलेगी प्रश्न में, एग्ज़ाम में, सॉरी। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है आपका ज्योग्राफी। ज्योग्राफी को ये मैं आपके प्रीलिम्स को ध्यान में रखकर और मेंस को ध्यान में रखकर बता रहा हूँ, क्योंकि आपके ऊपर ओवरबर्डन ना हो कि प्रीलिम्स के लिए आपको अलग बुकें पढ़नी है, मेंस के लिए अलग बुकें पढ़नी है। इसलिए मैं ऐसी स्ट्रेटजी बता रहा हूँ कि अगर आपने पढ़ रखा है तो इन सब चीज़ों से आप इनकी सहायता से रिवाइज़ कर सकते हैं, क्विकली रिवाइज़ कर सकते हैं। और मुझे नहीं लगता कि इनको रिवाइज़ करने के लिए आपको पाँच छः दिन से ज़्यादा समय लगता है या लगेगा। और अगर आप चाहें तो मैं एक, वैसे मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि आप कितना समय किसको दें इस वन मंथ में, तो आप इनको कवर कर सकते हैं। मेरे हिसाब से इनफ होगा उतना समय जो मैं आपको बताऊंगा। बात करते हैं ज्योग्राफी की। ज्योग्राफी के लिए परीक्षावाणी बहुत ही अच्छी है, इंडियन ज्योग्राफी परीक्षावाणी पब्लिकेशन की, आप इसे रिकमेंड कर सकते हैं। और वर्ल्ड ज्योग्राफी के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा महेश कुमार बर्नवाल, बहुत अच्छे तरीके से समराइज वे में लिखा है, जल्दी पढ़ सकते हैं आप और मतलब अच्छी बुक है, मैंने खुद इसे पढ़ी है। ये दोनों बुकें बहुत ही अच्छी हैं, आप पढ़ सकते हैं। नीचे मैंने स्नैप लगा दिया, आप देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका पॉलिटी। पॉलिटी यानी संविधान एवं राज व्यवस्था। मैं सबसे पहले आपको रिकमेंड करूंगा कि परीक्षावाणी, अगर आप uppcs का एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप परीक्षावाणी पढ़ें, बहुत ही अच्छी बुक है, मैंने भी इसे पढ़ा है। और सबसे अच्छी बात ये है कि प्रत्येक टॉपिक के अंत में जो इसमें प्रश्नोत्तरी दी गई है, और उस प्रश्नोत्तरी का ये फ़ायदा है कि उसमें वैसे प्रश्न हैं जो बहुत बार uppcs में या अन्य पीसीएस एग्जाम्स में पूछे गए हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप प्रत्येक चैप्टर पढ़ने के बाद उसे देख सकते हैं, रिवाइज़ कर सकते हैं। इससे क्या है कि आपका स्टेमिना, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि नहीं, मैं, मुझे मेरा ये टॉपिक तैयार है। दूसरी बात ये है कि वैसे भी देखा गया है कि डायरेक्टली प्रश्न कभी-कभी uppcs इस बुक से डायरेक्टली सेम टू सेम प्रश्न रख देता है, तो आप इसे रिकमेंड कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे स्नैप भी लगा रखा है। नेक्स्ट बात करते हैं लक्ष्मीकांत, बहुत ही अच्छी बुक है, सिविल सर्विसेज के लिए है, यूपी, यूपीएससी के लिए बहुत ज़्यादा लोगों के द्वारा रिकमेंड की जाती है, ठीक है। लेकिन मैं अगर uppcs के लिए आपको रिकमेंड करूँगा तो आप परीक्षावाणी बेटर है, अन्यथा अगर आपने लक्ष्मीकांत पढ़ा है तो कोई बुरी बात नहीं है, इससे भी काम हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका इकोनॉमी। इकोनॉमी के लिए भी मैं आपको रिकमेंड करूंगा परीक्षावाणी। देखिए ये बहुत ही समराइज्ड और अपडेटेड बुक्स हैं, इसमें घटना चक्र की तरह ही प्रश्नों का को समाहित करके या पिछले कई वर्षों के प्रश्नों को, इंपॉर्टेंट प्रश्नों को रख के प्रश्नोत्तरी तैयार की गई है, जिसकी मदद से आप अपने आप को जज कर सकते हैं। और मैं तो ये कहता हूँ, बहुत ही मेरे हिसाब से तो ये बुक बहुत ही इंपॉर्टेंट है और तरीका भी इसमें जो पब्लिश करने का तरीका है बहुत ही अच्छा है।
अपडेटेड है, सबसे बड़ी बात। दूसरी सबसे बड़ी बात ये है कि कभी-कभी मैंने आपसे बोला कि uppcs द्वारा डायरेक्टली इससे प्रश्न रखे जाते हैं, जैसे पहले में मैंने आपको बोला था, इस हिसाब से इसमें भी डायरेक्टली यहाँ से प्रश्न रख दिए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं और ये स्नैप बता दूँ मैं, ये स्नैप भारतीय अर्थव्यवस्था की आप ले सकते हैं। नेक्स्ट आपका पीडी इकोनॉमिकल स्पेशल, ठीक है, इकोनॉमिक स्पेशल प्रतियोगिता दर्पण इकोनॉमिक स्पेशल प्रकाशित करता है, जिसे आप ले सकते हैं मार्केट से और आप नेट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसे भी पढ़ सकते हैं। बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा परीक्षावाणी की इकोनॉमी। आगे बढ़ते हैं इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी के लिए, इसके लिए भी आप परीक्षावाणी प्रेफर कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी बुक है और बहुत ही कम और लिमिटेड कंटेंट है, बहुत अच्छे से आप पढ़ सकते हैं इसे, कोई दिक्कत नहीं होगी। सेम टू सेम वही कहना मेरा, प्रश्नोत्तरी दी हुई है, बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न दिए हुए हैं और बहुत अच्छे प्रश्न होने का मतलब ये है कि विभिन्न परीक्षाओं में जो प्रश्न पूछे गए हैं उस टॉपिक से, उन सबको प्रश्नोत्तरी में समाहित किया गया है इस बुक में, तो बहुत हेल्प मिलेगी आपको। इसके अतिरिक्त अगर आप थोड़ा ब्रॉड लेवल पे पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि समय नहीं है, मैं ये चाहता हूँ कि मैं आपको वैसी चीज़ बताऊँ जो कम समय में आपको ज़्यादा आउटपुट दे, ज़्यादा बेनिफिट दे, तो परीक्षावाणी बेटर है। इसके अतिरिक्त मैं आपको बात करूँ दृष्टि बुक, आप अगर थोड़ा ब्रॉड लेवल पे नॉलेज चाहते हैं, यूपीएससी के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो आप रिकमेंड कर सकते हैं दृष्टि की। पर्यावरण पारिस्थितिकी हिंदी इंग्लिश दोनों में आती हो। और याद रखें सेकंड द्वितीय संस्करण इसका भी आया है, आप उसे लें, प्रथम संस्करण जो है वो ना लें। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं यूपी स्पेशल और सेंसस की, यानी जनसंख्या आंकड़ों की। इसके लिए भी आप परीक्षावाणी, यूपी स्पेशल के लिए परीक्षावाणी काफ़ी है, आप पढ़ सकते हैं कोई। दूसरी घटना चक्र की आर्थिकी जो आ चुकी है मार्केट में, और सेंसस डाटा यानी जो है जनगणना के आंकड़े भी आ चुके हैं, तो आप उसे मार्केट से खरीद सकते हैं, पचास साठ रुपये की मिल जाएगी। और जो लोग नहीं परचेज़ कर सकते, जो लोग दूर दराज गांव में रहते हैं या आप शहर से काफ़ी दूर हैं, तो आप इन्हें ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं, वो आपको बाई कोरियर बाई बहुत सारी सर्विसेज से वो आपको भेज देते हैं। नेक्स्ट है आपका कृषि। कृषि के लिए आप इंडियन एग्रीकल्चर घटना चक्र द्वारा एक इंडियन एग्रीकल्चर नाम की एक छोटी सी स्पेशल एडिशन पब्लिश की जाती है, आप उसे मार्केट से ले सकते हैं और इनफ है, आप इससे सारे प्रश्नों को कवर कर लेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, घटना की जो आर्थिकी है आप ध्यान से इसे ज़रूर लें, और सेंसस डाटा भी, क्योंकि प्रश्न होते हैं इनसे ज़रूर होते हैं। और घटना चक्र की आर्थिकी प्रत्येक वर्ष आती है और ये अपडेटेड होती है, पुराने आंकड़ों को हटा के नए आंकड़े इसमें समाहित किए जाते हैं, तो ज़रूरी है आप ले लें ज़रूर। आगे बढ़ते हैं, साइंस। नेक्स्ट है आपका साइंस यानी विज्ञान। लूसेंट साइंस हिंदी इंग्लिश दोनों में आती है, आप इसे प्रेफर कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। मैं एक एक बुक ही बता रहा हूँ आपको, नेक्स्ट मैं आपको ऑप्शनल में दे रहा हूँ, आप चाहो तो रिकमेंड कर सकते हो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है।
तो लूसेंट साइंस बेस्ट है ऑल पीसीएस एग्जाम के लिए, सब कुछ कवर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम विविध की बात करें तो भी आप इनफ है, काफ़ी है, आप विविध लूसेंट से पढ़ सकते हो। बिगनर्स को मैं सजेस्ट करूँगा कि वो पहले नाइन और टेंथ की एनसीईआरटी साइंस की वहाँ से स्टार्ट करें, फिर इन सब बुकों को पढ़ें तो उनके लिए थोड़ा अच्छा होगा, वो उनका पहले बेस क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात बात आती है करंट अफेयर्स की, समसामयिकी की बात आती है। तो देखिए दोस्तों, अब तो समय बहुत कम है और मैं यहाँ पे मैंने तीन चीज़ें समाहित की है कि आप इन तीन चीज़ों से कवर कर सकते हैं। बट मेरा सजेशन ये है कि मैं सबसे पहले आपको लक्ष्य वार्षिकी स्पेशल एडिशन आता है ये लक्ष्य वार्षिकी का, आप इसे लेके पढ़ लें। बहुत ही अच्छे तरीके से हर एक सेक्शन को कवर किया गया है और मैं ये मानता हूँ कि 50-60 परसेंट करंट तो आपका इसी से तैयार हो जाएगा। बाकी अगर बचा वो आप घटना चक्र, और बेटर ये है कि आप अपने खुद के नोट्स बनाएं। क्यों? क्योंकि ऑनलाइन या यूट्यूब चैनल्स इन सब के थ्रू अगर आप समसामयिकी देखते हैं तो हो सकता है कि उनके द्वारा डाला गया कंटेंट गलत हो, या वो वैसे भी आजकल होड़ चल रही है एजुकेशनल चैनल की, तो कुछ कहा नहीं जा सकता। मैं किसी पर आरोप नहीं लगा रहा, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं समझौता हो सकता है एजुकेशन मतलब आपके करियर से। तो ऐसा ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि आप अपने नोट्स, स्वयं के नोट्स बनाएं, क्योंकि इससे बेटर तरीका कोई नहीं है। आगे बढ़ते हैं। मैंने आपको बोला कि सबसे पहले प्रेफर करें लक्ष्य वार्षिकी, उसके बाद से घटना चक्र अगर, और लास्ट में अगर बच जाए तो दृष्टि की मैगजीन अगर आप किसी सिटी में रह रहे हैं वहाँ मिल रही है तो परचेज़ कर लें। अगर आप नहीं परचेज़ कर पा रहे हैं, जो नहीं खरीद सकते हैं, जो रिमोट, जो बाहर गाँव में रहते हैं, वो डाउनलोड कर सकते हैं ई दृष्टि मैगजीन ऑनलाइन। इसको डाउनलोड करके प्रत्येक मंथ की आती है, आप इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से ये दी हुई है। आगे बढ़ते हैं और अंतिम है कि मैं आपके साथ, मैं लास्ट में आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप सबके साथ घटनाचक्र के द्वारा जो प्रकाशित 16 साल के पेपर्स हैं, क्वेश्चन पेपर्स हैं, बैक क्वेश्चन पेपर्स, आप ज़रूर पढ़ें, क्योंकि कभी-कभी डायरेक्टली क्वेश्चंस वहीं से रिपीट हो जाते हैं और कभी-कभी क्या अधिकतर मैक्सिमम आप देखेंगे कि uppcs में रिपीटेड क्वेश्चंस मिलते हैं और इनकी प्रैक्टिस आप ज़रूर करें। तो दोस्तों ये थी मेरी स्ट्रेटजी वन मंथ की। अगर आप चाहेंगे तो अगले नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूंगा आपको बताने की कि आप कितना समय किस सब्जेक्ट को दें इस वन मंथ में और आपका कवर हो जाए। चलिए फिर, thanks thanks for watching my video.